हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? Capacitor Question Series का नेक्स्ट क्वेश्चन हम लेके आए हैं। इस क्वेश्चन में हम सीखेंगे कि जब दो या दो से ज़्यादा कैपेसिटर्स को आपस में कनेक्ट कर दें तो उन पे चार्ज का रीडिस्ट्रीब्यूशन कैसे होता है, सर्किट में कितना चार्ज फ्लो करता है, एनर्जी का कितना लॉस होता है, ये सारी चीज़ें हम इस क्वेश्चन में देखेंगे। देखिए आपके सामने तीन कैपेसिटर हैं। क्वेश्चन में ये तीन कैपेसिटर गिवन हैं। पहले कैपेसिटर का कैपेसिटेंस कितना है? 5 माइक्रोफैरेड, और उसको कितने वोल्ट तक हमने चार्ज किया है? 3 वोल्ट तक चार्ज किया है। दूसरे कैपेसिटर की कैपेसिटेंस कितनी है? 2 माइक्रोफैरेड, उसको 4 वोल्ट तक चार्ज किया है। तीसरे कैपेसिटर की कैपेसिटेंस है 10 माइक्रोफैरेड और उसको 2 वोल्ट तक चार्ज किया है। क्वेश्चन कह रहा है कि अब इन तीनों कैपेसिटर्स को आपस में कनेक्ट करना है, जोड़ना है। कैसे जोड़ना है वो भी क्वेश्चन बता रहा है खुद। क्वेश्चन कह रहा है कनेक्ट, किसको कनेक्ट करो? ए टर्मिनल को डी से कनेक्ट कर दो, इस ए को डी से कनेक्ट कर दो, मतलब इस कैपेसिटर की प्लस वाली को इस कैपेसिटर की माइनस वाली से कनेक्ट कर दो। बी को किससे कनेक्ट कर दो? ई से, मतलब पहले कैपेसिटर की निगेटिव चार्ज प्लेट को थर्ड कैपेसिटर की पॉजिटिव चार्ज प्लेट से कनेक्ट कर दो। फिर ये कह रहा है कि सी को किससे कनेक्ट कर दो? एफ से। सी मतलब इस पॉजिटिव को किससे कनेक्ट कर दो? नेगेटिव से। मतलब किसी भी प्लेट को किसी भी प्लेट से कनेक्ट करवा सकता है। तो उस केस में वो पूछ रहा है कैलकुलेट, हमको कैलकुलेट करना है सर्किट में कितना चार्ज फ्लो करेगा, charge flow in the circuit, ये चीज़ निकालनी है। सबसे पहले हम ये निकालते हैं। तो कैसे करें? तो देखो मैंने क्वेश्चन के अकॉर्डिंग इन कैपेसिटर्स को कनेक्ट कर दिया है आपस में। कैसे? ये पहला कैपेसिटर दिख रहा है, ये ए टर्मिनल, ये बी टर्मिनल। ए को किससे कनेक्ट करवाया उसने? डी से। तो देखो मैंने ए को किससे कनेक्ट कर दिया? डी से। डी की दूसरी प्लेट कौन है? सी। तो सी को किससे कनेक्ट करवा रहा है? एफ से। तो सी को किससे कनेक्ट कर दिया मैंने? एफ से। एफ वाले की दूसरी प्लेट कौन सी है? ई। ई को किससे कनेक्ट करवा रहा है? बी से। तो ई को किससे कनेक्ट कर दिया? बी से। तो जैसे जैसे क्वेश्चन ने कहा वैसे वैसे हमने इनको कनेक्ट कर दिया। अब हमको पता करना है कि इस सर्किट में कितना चार्ज फ्लो करेगा। चार्ज फ्लो क्यों करेगा? क्योंकि चार्ज का रिडिस्ट्रीब्यूशन होगा, कैपेसिटर दोबारा चार्ज होंगे अलग तरीके से। तो ये चीज़ हम कैसे निकालें? तो इसको क्वेश्चन को करने के लिए सबसे पहले हमको क्या करना पड़ेगा, हर कैपेसिटर पर पहले कितना चार्ज था पहले वो निकाल लेते हैं। ठीक है, हर कैपेसिटर पर पहले कितना चार्ज था वो हम निकाल लेते हैं। कैसे? पहला कैपेसिटर देखो, इस पे कितना चार्ज आएगा, इसकी कैपेसिटेंस दे रखी है, वोल्टेज दे रखी है। चार्ज कैसे निकालते हैं? Q is equal to C V, Q is equal to C into V। C कितना है? 5, V कितना है? 3, C into V, 5 into 3 कितना हो गया? 15। कितना हो गया? 15 माइक्रोकुलाम। तो इस कैपेसिटर पे कितना चार्ज है? 15 माइक्रोकुलाम।
तो देखो यहाँ पर 15 माइक्रोकुलाम प्लस में, और दूसरी पर कितना आ जाएगा, माइनस फिफ्टीन माइक्रोकुलाम। कैपेसिटर की दोनों प्लेट्स पर अपोजिट नेचर का चार्ज होता है, सबको पता है, और चार्ज की वैल्यू भी सेम होती है इंडक्शन के कारण। तो इस प्लेट पर प्लस फिफ्टीन माइक्रोकुलाम चार्ज है, इस पर कितना है, माइनस फिफ्टीन माइक्रोकुलाम चार्ज। दूसरी कैपेसिटर में देखो चार्ज निकालना है, Q is equal to C V, C into V, two into four कितना हो गया, एट। तो इस पे कितना चार्ज है, एट माइक्रोकुलाम, इस पे कितना चार्ज है, माइनस एट माइक्रोकुलाम। क्लियर। तीसरा कैपेसिटर देखो, इसका चार्ज निकाल रहे हैं। चार्ज क्या होता है, Q is equal to C V, ten into two twenty. तो इस प्लेट पे कितना चार्ज है, ट्वेंटी माइक्रोकुलाम, इस प्लेट पे कितना चार्ज है, माइनस ट्वेंटी माइक्रोकुलाम। तो कनेक्ट करने से पहले तीनों कैपेसिटर्स पर अलग-अलग जो चार्ज था वो हमने निकाल लिया, ठीक है। अब वो चार्ज यहां पे पहले पुट कर दो। ए प्लेट पे कितना चार्ज है देखो, 15 माइक्रोकुलाम प्लस का, ये 15 यूनिट नहीं लिख रहा अभी मैं, ठीक है। बी पे कितना होगा, माइनस फिफ्टीन। ई पे कितना चार्ज है देखो, देखो ई पर कितना चार्ज है, प्लस ट्वेंटी, तो इस पर तो है प्लस ट्वेंटी। और एफ पर कितना चार्ज है, माइनस ट्वेंटी, इस पर माइनस ट्वेंटी। डी पे कितना चार्ज है बेटा, डी पे चार्ज है माइनस एट, तो ये हो गया माइनस एट। और सी पर कितना चार्ज है बेटा, प्लस एट, तो इस पर हो गया प्लस एट। तो जो इन कैपेसिटर्स पर पहले चार्ज था वो चार्ज हमने लिख दिया। क्लियर। अब, अब हमको पता है कि चार्ज का रीडिस्ट्रीब्यूशन होगा, सर्किट में कुछ चार्ज फ्लो करेगा, वो कितना चार्ज फ्लो करेगा वो ही निकालना है। अब हमको कुछ पता नहीं है कि चार्ज इधर से जाएगा, इधर से जाएगा, इधर से जाएगा, किधर से जाएगा, कुछ पता नहीं है। तो हम मान लेते हैं, किधर से भी मान सकते हैं, हम मान लेते हैं इधर से कितना चार्ज निकला, क्यू चार्ज निकला। इस प्लेट से क्यू चार्ज निकलकर इधर आ गया, सपोज करो। तो इस प्लेट से अगर क्यू चार्ज इधर निकल गया तो इस पर कितना रह गया, इसमें से क्यू लेस कर दें हम, तो 15 माइनस क्यू, क्लियर। और वो चार्ज गया किस पर, इस प्लेट पर, तो इस प्लेट का चार्ज कितना हो गया, माइनस एट के अंदर क्यू को ऐड कर दें, क्लियर। इधर से क्यू चार्ज निकला और इधर आ गया, इसमें से माइनस कर दिया, इसमें प्लस कर दिया। सामने क्या होगा, इंडक्शन। हमको पता है कि कैपेसिटर्स की प्लेट्स चार्ज कैसे होती है, इंडक्शन के कारण। तो प्लस क्यू यहां पर है तो इंडक्शन के कारण इधर कितना आ जाएगा, माइनस क्यू।
ठीक है, मतलब इसमें से क्यू चार्ज कम हुआ है। पहले कितना था 8, अब कितना लिख रहे हैं 8 माइनस क्यू। इसका मतलब ये चार्ज इधर गया है, मतलब ये चार्ज यूँ चल रहा है सर्किट के अंदर। ठीक है, इधर से आके इस पे ऐड हो गया तो इधर से निकल गया, इधर से निकल के जाएगा किसके ऊपर, इस प्लेट पर। तो इसमें क्या प्लस क्यू ऐड कर दे, क्यू को ऐड कर दे, तो इसमें माइनस क्यू, इधर क्या आ गया प्लस क्यू। प्लस क्यू के कारण सामने क्या होगा, इंडक्शन, माइनस क्यू। इसका मतलब इधर से जैसे ही प्लस क्यू चार्ज आया उधर से क्यू चार्ज निकल लिया, ये क्यू चार्ज इधर निकल लिया और जाके किस पे ऐड हो गया, बी प्लेट पर, तो इस पे प्लस क्यू लिख देंगे। समझ आ गई चीज? तो हमने इस तरीके से चार्ज को फ्लो कर दिया सर्किट के अंदर, इधर से निकला इस पे आया, इधर से निकला इस पे आया, इधर से निकला इस पर आया। हम ये चीज उल्टा भी ले सकते थे, यूँ भी इधर से भी चार्ज को भी निकाल सकते थे, किसी भी प्लेट से निकाल सकते हैं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा आंसर पे। अब क्या करें, तो इन, तो हमको वैल्यू किसकी निकालनी है क्वेश्चन में, क्यू की वैल्यू निकालनी है। अब देखो चार्ज चेंज हो गया, कैपेसिटेंस तो उतनी की उतनी है, इस कैपेसिटर की कैपेसिटेंस कितनी है 5 माइक्रोफैरेड, इस कैपेसिटर की कैपेसिटेंस कितनी है 10 माइक्रोफैरेड, और इस कैपेसिटर की कैपेसिटेंस कितनी है 2 माइक्रोफैरेड। कैपेसिटेंस पर तो कोई फर्क पड़ेगा नहीं, क्योंकि कैपेसिटेंस तो चार्ज और पोटेंशियल डिफरेंस पे डिपेंड करता ही नहीं है, हमने थ्योरी में पढ़ा है, कैपेसिटेंस उतना ही रहेगा। तो देखो कैपेसिटेंस उतना ही है, चार्ज चेंज हो गया, इसका मतलब क्या चीज चेंज हो गया, पोटेंशियल डिफरेंस चेंज हो गया, प्लेट्स के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस चेंज हो गया। Potential difference V is equal to Q upon C, C उतना ही है, क्यू चेंज हुआ तो पोटेंशियल डिफरेंस भी चेंज हो गया। तो अब सपोज करो इस कैपेसिटर के प्लेट्स के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस कितना है V1, इस कैपेसिटर के प्लेट्स के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस कितना है V2, और इस कैपेसिटर के कैपेसिटेंस के, इस कैपेसिटर के प्लेट्स के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस कितना है V3। क्लियर? तो हमने ये पोटेंशियल डिफरेंस लिख दिए इसके V1, V2, V3। अब इसके बाद क्या करें, हमको Q की वैल्यू चाहिए। अब यहाँ पर बच्चों हम लगाएँगे किरचॉफ वोल्टेज लॉ। क्या लगाएँगे? Kirchhoff voltage law using KVL। आपने नाम सुना होगा किरचॉफ वोल्टेज लॉ।
जो बच्चे नहीं जानते वो खाली इतना समझ लें कि किरचॉफ वोल्टेज लॉ क्या होता है कि किसी भी इलेक्ट्रिक सर्किट के अंदर अगर कोई लूप है, जैसे ये एक लूप है, किसी इलेक्ट्रिक सर्किट में किसी लूप में जितने भी एलिमेंट जुड़े हुए हैं, जितने भी एलिमेंट जुड़े हुए हैं, एलिमेंट मतलब जैसे कैपेसिटर ये यहाँ पर एलिमेंट है, हो सकता है यहाँ पर कोई रेजिस्टेंस भी होता, कोई बैटरी होती, तो किसी लूप में जितने भी एलिमेंट्स जुड़े हुए होते हैं उन सब का पोटेंशियल डिफरेंस का सम जीरो होता है। पोटेंशियल डिफरेंस का सम क्या होता है? जीरो। मैं ब्रैकेट में लिख रहा हूं summation V is equal to zero. किसी लूप में जितने भी एलिमेंट होंगे उनके एंड्स पर जो पोटेंशियल डिफरेंस है उनका सम क्या होगा? हमेशा जीरो होगा। ये किरचॉफ वोल्टेज लॉ है, बहुत इंपॉर्टेंट लॉ है, ठीक है। उसको हम अप्लाई करेंगे। कैसे अप्लाई करें? यहां पर तीन एलिमेंट है, तीनों ही कैपेसिटर हैं, तीनों के एंड्स पर पोटेंशियल डिफरेंस V1, V2, V3, इनका सम भी क्या होना चाहिए? जीरो होना चाहिए। तो समीशन भी मतलब जितने भी पोटेंशियल डिफरेंस सबका सम कर दो। मतलब क्या लिखूं मैं? V1 plus V2 plus V3 should be equal to zero, ठीक है। ये एक इक्वेशन आ गई। बस इस इक्वेशन से अपने को Q की वैल्यू निकालनी है, अपना क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। अब V1, V2, V3 की वैल्यू रखनी है। V क्या है? पोटेंशियल डिफरेंस। कैपेसिटर का पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है? V is equal to Q upon C, simple सी बात है। तो चार्ज ये लिखे हुए हैं ही, अपॉन C दे ही रखी है, वैल्यू पुट कर दो, आंसर आ जाएगा। अब V is equal to Q upon C करना है। देखो V is equal to क्या करना है हमको? Q by C। अब कई बार कंफ्यूजन होता है कि Q कौन सा लें, क्योंकि यहां पर तो एक तो ये वाला Q है, एक ये वाला है Q है, कौन सा लें? ये लेंगे तो आंसर अलग हो जाएगा, ये लेंगे तो आंसर अलग हो जाएगा। मतलब कौन सी प्लेट का चार्ज लें, कई बार ये कंफ्यूजन हो जाता है। कुछ को तो पता होता है, उनकी बात नहीं कर रहे अपन, जिनको पता नहीं है उनकी बात कर रहे हैं कि Q कौन सा लें। तो इस कंफ्यूजन को दूर करने के लिए क्या करना है अपने को, <clears throat> एक प्लेट सेलेक्ट कर लो कोई सी भी, दोनों में से मैंने एक प्लेट ये सेलेक्ट कर ली, ठीक है। मुझे इस प्लेट का चार्ज लेना है। अब पहले कैपेसिटर की ये प्लेट, ये दूसरी छोड़ दो, अगले कैपेसिटर की पहली प्लेट ही हो जाएगी, इसको छोड़ दो। फिर अगले कैपेसिटर की पहली प्लेट कौन सी होगी? ये वाली। पर्टिकुलर एक डायरेक्शन में चलना है अपने को। ए, एक प्लेट ली, एक प्लेट छोड़ दी, अगली प्लेट ली, उसकी अगली छोड़ दी, फिर अगली प्लेट ली, उसकी अगली छोड़ दी। तो अपने को इन प्लेट्स का चार्ज लेना है। जब हम फॉर्मूला लगाएंगे V is equal to Q upon C, तो हमें Q की जगह ये रखना है। रखें तो फर्स्ट प्लेट V1 के लिए क्या लिखेंगे हम? Q कितना है? 15 माइनस Q, upon C, C कितना है बेटा इसका 5 प्लस वी टू, क्यू ये वाला लेना है 20 माइनस क्यू बाय सी कितना है 10 प्लस वी थ्री, क्यू ये वाला लेना है 8 minus Q by C three कितना है बेटा 2। बोलो क्लियर है? तो कैपेसिटर ही कैपेसिटर जुड़े हुए हैं, इसलिए हमको यहाँ पर जब V is equal to Q upon C लगाना है तो हमें Q कौन सा लेना है, कोई भी एक प्लेट ले लो एक कैपेसिटर की, दूसरी छोड़ दो, अगले कैपेसिटर की पहली प्लेट ले लो, दूसरी छोड़ दो, फिर अगले कैपेसिटर की पहली प्लेट ले लो, दूसरी छोड़ दो। चलना एक ही डायरेक्शन में, या तो यूँ चलो या यूँ चलो। अब ये इक्वेशन आ गई, इस इक्वेशन को सॉल्व कर लो और उससे किसकी वैल्यू आ जाएगी, Q की वैल्यू आ जाएगी कि सर, सर्किट में कितना चार्ज फ्लो करेगा, वो निकाल सकते हैं अपन। तो इसको सॉल्व कर लेते हैं फटाफट। एलसीएम कितना आएगा बेटा 10, यहाँ कितना हो गया 5 टू जा 10, 2 से मल्टीप्लाई कर दो, 30 माइनस टू क्यू प्लस ये हो जाएगा 20 माइनस क्यू, ये 5, 40 minus five Q is equal to zero, implies LCM उधर आके 0 हो गया। क्यू कितना है अपने पास 2 और एक 3 और 5 8, उधर जाएगा प्लस एट क्यू हो जाएगा, और इधर कितना हो रहा है fifty by fifty plus forty ninety, implies Q is equal to हो गया नाइन्टी बाय एट। इसको सॉल्व करना चाहे forty five by four micro coulomb. जब इन कैपेसिटर्स को हम कनेक्ट करेंगे तो इस सर्किट में कितना चार्ज फ्लो करेगा, इतना चार्ज फ्लो करेगा। क्लियर? अब यदि आपने ये चार्ज जो निकाल, ये जो चार्ज फ्लो कर रहा है अगर वो निकाल लिया तो क्या इन कैपेसिटर्स का चार्ज भी निकाल सकते हो? तुमसे अगर क्वेश्चन पूछता कि इन कैपेसिटर्स को कनेक्ट करने पर इन पर फाइनल चार्जेस क्या रहेंगे, तो इनमें वैल्यू पुट कर दो 15 माइनस क्यू, क्यू की वैल्यू पुट कर दो, तो इसका फाइनल चार्ज पता चल जाएगा। तो इन तीनों कैपेसिटर्स का कनेक्शन के बाद फाइनल चार्ज भी निकाल सकते हैं अपन। आपसे पूछे बताइए इन पर कितना पोटेंशियल डिफरेंस होगा, कनेक्ट करने से पहले का पोटेंशियल डिफरेंस दे रखा है, कनेक्ट करने के बाद का पोटेंशियल डिफरेंस पूछ ले तो वो भी निकाल सकते हैं। कैसे? V is equal to Q by C, Q निकाल चुके, वी वन आ जाएगा, वी टू आ जाएगा, वी थ्री आ जाएगा। तो किसी भी कैपेसिटर का पोटेंशियल डिफरेंस निकाल सकते हैं। आपको कहे कि बताइए इस कनेक्शन की जब चार्ज का रीडिस्ट्रीब्यूशन हुआ तो कितनी एनर्जी का लॉस हुआ। एनर्जी का लॉस क्यों हुआ? क्योंकि जब ये चार्ज फ्लो करेगा तो थोड़ी देर के लिए तो वायर गर्म होंगे, करंट फ्लो करेगी, चार्ज फ्लो करता है तो करंट फ्लो करती है, करंट फ्लो करती है तो वायर का रेजिस्टेंस होता है, उसके कारण वो क्या हो जाएंगे, हीट प्रोड्यूस करेंगे, तो एनर्जी का लॉस होता है। तो एनर्जी का लॉस कैसे निकालेंगे?
पहले एनर्जी कितनी थी वो निकाल लो। एनर्जी कैसे निकालते हैं? Half C V square, formula पता है, सी पता है, वी पता है, तो इसकी एनर्जी निकाल लो, इसकी एनर्जी निकाल लो, इसकी एनर्जी निकाल लो, तीनों की एनर्जी को ऐड कर दो, तो कनेक्शन से पहले की टोटल एनर्जी आ गई। बाद में भी ऐसा ही करो, इसका भी सी और वी पता है, इसका सी और वी पता है, इसका सी और वी पता है, हाफ सी वी स्क्वायर इसका लगाओ, हाफ सी वी स्क्वायर इसका लगाओ, हाफ सी स्क्वायर इसका लगाओ, तीनों के एनर्जी निकाल लो, उनको ऐड कर दो, बाद की एनर्जी आ गई। पहले की एनर्जी बाद की एनर्जी, दोनों में डिफरेंस तो आएगा ही आएगा। बाद की एनर्जी क्या हो जाएगी? कम, क्योंकि कुछ एनर्जी हीट की फॉर्म में बाहर निकल गई है। तो एनर्जी लॉस कैसे निकालेंगे? Initial, initial energy of the system minus final energy of the system. तो आप एनर्जी लॉस भी निकाल सकते हैं। तो ये क्वेश्चन समझ में आया। इसमें हमने तीन कैपेसिटर लिए, उनकी प्लेट्स को जैसे भी क्वेश्चन ने कहा वैसे कनेक्ट कर दिया, और फिर बाद में हमने सर्किट में कितना चार्ज फ्लो कर रहा है वो निकाला। ये तीन की जगह चार कैपेसिटर भी हो सकते थे, दो कैपेसिटर भी हो सकते थे, ठीक है नहीं है। अब बच्चों प्रैक्टिस के लिए आपको ये दो क्वेश्चन दिए जा रहे हैं। ऊपर वाले क्वेश्चन में अपन तीन कैपेसिटर्स को आपस में कनेक्ट करेंगे और नीचे वाले क्वेश्चन के अंदर दो कैपेसिटर को आपस में कनेक्ट करेंगे, ठीक है। और निकालना क्या है अपने को, सर्किट के अंदर कितना चार्ज फ्लो करेगा। अब मैंने इसको शॉर्ट में लिखा है क्यू फ्लो, मतलब सर्किट में फ्लो करने वाला चार्ज निकालना है दोनों क्वेश्चन के अंदर। आंसर आपको दे रखे हैं, जिस तरीके से आपको मेथड बताया गया है उस मेथड से इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश कीजिए और आंसर को चेक कीजिए, ठीक है। Thank you.